हालो गाइज देखिए प्रांसी एंड निव किस तरह से अनार के दानों को चुन-चुन कर खा रहे हैं और प्रांसी का पूरा कॉंसेंट्रेट अनार के दानों पे देखो किस तरह से अनार के दानों को चुन-चुन कर खा रही है और कोई इनको रोकने वाला भी नहीं है देख देखिए, क्या वो, वाउ, आम भी है, आम के उपर ये अनार के दाने रखे निव ने, अनार के दाने रखकर वो खा रहा है, देखो कैसे काउंट करके रख रहा है, वो, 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 प्रांसी ने अनार के दाने आम में से निकालने की कोशिस किये, लेकिन वो निकाल नहीं पाई देखिए ये निव है निव कैसे अनार के दानों को आम के अंदर डाल के खा रहा है वाओ वाओ ये प्रांसी देख रही है और प्रांसी का पूरा कॉंसेंट्रेट सिर्फ अनार के दानों पे है और अनार के दानों को कैसे चंचुन के खा रही है अब देखिए अनार के दानों कैसे प्रांची उठा के कैसे खा रही है और निव का कॉंसेंट्रेंट आम और अनार दोनों पे है अब आगे क्या होता है देखते हैं और आम से प्रांशी को कोई मतलब नहीं है उसका कॉंसेंट्रेट सिर्फ और सिर्फ अनार के उपर है और वो अनार के उपर पे ही उसका द्यान है वो सिर्फ अनार के दाने ही खा रही है और किसी चीज़ पे उसका कोई concentrate नहीं है देखिए कैसे अनार के दानों को खा रही है अब सायद बनाना कौन खाएगा ये देखने वाली बात है ये निवनी बनाना उठाया सुरी बनाना नहीं, अनार उठाया है ये अनार के दाने निव भी अनार के दाने ही खा रहा है वो भी एक एक चुन-चुन के अब देखना ये है बनाने का क्या होता है कौन खाता है अनार के दाने रखे निव ने अनार के दाने रखकर वो खा रहा है देखो कैसे काउंट करके रख रहा है वो प्रांसी ने अनार के दाने आम में से निकालने की कोसिस किये लेकिन वो निकाल नहीं पाई है देखिए ये निव है निव कैसे अनार के दानों को आम के अंदर डाल के खा रहा है वाओ वाओ ये प्रांसी देख रही है और प्रांसी का पूरा कॉंसेटरेट सिर्फ अनार के द निव का कॉंसेंट्रेंट आम और अनार दोनों पे है अब आगे क्या होता है देखते हैं